नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो UP NHM से ANM, staff nurse, lab technician, pharmacist और बाद में एक नोटिफिकेशन सीएचओ का आया था। यहाँ पर बात करने वाला है UP NHM से एएनएम भर्ती को लेकर के, जिसमें exam date, syllabus, total seats कितनी है एएनएम के लिए और साथ ही साथ आप सभी के लिए क्लासेज भी स्टार्ट करने वाले हैं बहुत जल्द, एक से दो दिन के अंदर या फिर हो सकता है कल से स्टार्ट कर दें। क्लासेज आपको या तो वन लाइनर के फॉर्म में मिलेंगे या फिर MCQ, M multiple choice question के फॉर्म में मिलेंगे, एमसीक्यू टाइप। तो जैसे भी मिले आप क्लासेस ज़रूर देखिए और जितने भी आपको क्वेश्चंस करा देंगे आप कोई भी आप क्लास मिस मत करिएगा। बाकी आप अपने स्तर से भी तैयारी करते रहिए। सबसे पहले यहाँ पर देखिए टोटल चार प्रोग्राम में एएनएम की वैकेंसी है UP NHM 2022 भर्ती के अंतर्गत, जिसमें आप देखेंगे एनयूएचएम, मैटरनल हेल्थ, आरबीएसके और फिफ्टींथ कमीशन। और टोटल यहाँ पर अगर पद मिला दिए जाए तो पाँच हज़ार छः सौ नवासी यहाँ पर टोटल सीटें होती हैं, पाँच हज़ार छः सौ नवासी। और टोटल सीटें कितनी है भर्ती में, सत्रह हज़ार दो सौ इक्यानवे। तो आपको पाँच हज़ार छः सौ नवासी पद से मतलब है और सबसे ज़्यादा सीटें मैटरनल हेल्थ वाले में है। सिलेबस इसके बाद देख लीजिए, यहाँ पर सिलेबस में देखिए जो बाकी की तीन पोस्ट हैं उनके लिए बीस क्वेश्चन और का सेक्शन टू भी है, लेकिन एएनएम के लिए कोई सेक्शन टू बीस क्वेश्चन अलग से आपको नहीं पढ़ना है। ये आपके लिए अच्छी बात है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे लैब टेक्नीशियन में सेक्शन वन है और सेक्शन टू, सेक्शन वन से एट्टी क्वेश्चंस रहेंगे और सेक्शन टू से ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे। इसी तरह से एलोपैथी में भी है, फार्मासिस्ट एलोपैथिक, इसी तरह से स्टाफ नर्स में भी है, लेकिन एएनएम में कोई भी सेक्शन टू आपके सिलेबस में नहीं दिया गया है, यानी जो भी हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे वो आपके ट्रेड से, आपके सिलेबस से रहेंगे। एक बार सिलेबस देख लेते हैं पूरा, ये क्लियर हो गया आप सभी को। जो ट्वेंटी क्वेश्चन है वो आपके सिलेबस में नहीं है, उसको आपको नहीं पढ़ना है, जिसमें general awareness, aptitude, reasoning, basic computer knowledge, ये आपको नहीं पढ़ना है, ये आपके सिलेबस में नहीं है। अब यहाँ पर सिलेबस से देख लेते हैं एक बार। Determinants of health and overview of health problems of communities in India, organisation of S C, P S C, C S C and district hospital, role and responsibilities of A N M, F H W and code of ethics for A N M, A N M role as counsellor, nutrition पोषण से संबंधित, विटामिन हो गया, कौन कौन सी डिजीजेज हो, हो जाती हैं अगर न्यूट्रिशन सही से नहीं रहता है तो, human body structure, body system, their functions, mental health, control and prevention of communicable diseases, जो संचारी रोग होते हैं उनके बचाव, जनरल मेजर्स, कम्युनिकेबल डिजीजेज यानी जो संक्रामक रोग होते हैं, संचारी रोग होते हैं उनके लक्षण, केयर, प्रिवेंशन, जिसमें क्या क्या है, diphtheria, pertussis, tetanus, poliomyelitis, measles, tuberculosis, chicken pox. अगर आप ध्यान से देखें तो आप यही इन चीज़ों को याद भी रख सकते हैं कि ये बीमारियां संचारी रोग के अंतर्गत आती हैं। बाकी जितने भी कम्युनिकेबल डिजीज होती हैं उनको आपको अच्छे से याद रख लेना है। कौन किस वजह से फैलता है, जैसे कोई पानी के द्वारा, दूषित जल के द्वारा, दूषित भोजन के द्वारा, इसके अलावा संपर्क में आने पर, हवा के द्वारा, तो जो जिस माध्यम से जो बीमारियां फैलती हैं संक्रामक में, आपको ये भी पता रहना चाहिए। हम आपको जो भी क्लासेस, जो भी प्रैक्टिस सेट देंगे, आपको आपके एग्जाम के लिए जो सिलेबस है पूरी तरह से आपके सिलेबस पर आधारित होगा और आपके लिए बेनिफिशियल हो, और आप जब क्लासेस देखें तो आपको अपने सिलेक्शन की श्योरिटी हो सके। इस प्रकार से आपको क्लासेस देने का प्रयास करेंगे। बाकी आपको 80% 70% हमारी मेहनत होगी, ट्वेंटी थर्टी पर थर्टी परसेंट मेहनत आपकी भी होगी, ताकि आप एक सीट अपनी सुनिश्चित कर पाएँ, सिलेक्शन आप ले पाएँ इस भर्ती में। आगे आप देख लीजिए, इसी में mumps, rubella, enteric fever, hepatitis, rabies, malaria, dengue, filaria, kala-azar, trachoma, conjunctivitis, conjunctivitis, scabies, STDs and HIV AIDS, encephalitis, ठीक है, बाकी की बीमारियां। Care of the sick in the community, taking history, physical examination, need of first aid, minor injuries and ailments, cuts and wounds. अगर आप देखेंगे जो फर्स्ट एड है, मतलब आप तो चलिए मेडिकल फील्ड में हैं, जो अदर फील्ड के भी लोग होते हैं जब वो कहीं पर जॉब करने जाते हैं तो उनकी भी ट्रेनिंग कराई जाती है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन की फर्स्ट एड की। फर्स्ट एड सबको पता होना चाहिए आज की डेट में। Factors affecting growth and development, physical, psychological and social development, exclusive breast feeding, infants and children, शिशु बच्चे, adolescent health, school health objectives, problems, programmes, pregnancy, foetus and placenta, normal pregnancy, abnormalities of pregnancy and abortion. अभी जो मुख्य सेविका वाली क्लासेज हम करा रहे हैं, टोटल 28 क्लासेज हो चुकी है, जिसमें 23 क्लासेज मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले प्रैक्टिस सेट है और 5 क्लासेज जो है वन लाइनर वाली हो चुकी है। आगे भी वो क्लासेज हम देखते रहेंगे मुख्य सेविका के लिए, तो अगर आप चाहें तो वो क्लासेज आप देख सकते हैं। बाकी सभी क्वेश्चंस आपके सिलेबस से रिलेवेंट नहीं है, लेकिन फिर भी लगभग कुछ क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जो कि आपके सिलेबस का है, जैसे विटामिन है, न्यूट्रिशन है, डिजीजेज है, ये सभी आपको मिल जाएंगे। प्रेगनेंसी का हो गया, ये सभी क्वेश्चन आपको मुख्य सेविका में भी है और आप में भी है। तो आप चाहें तो प्रैक्टिस सेट जो भी चल रहा है मुख्य सेविका वाला, प्लेलिस्ट लिस्ट उसके अलग से है मुख्य सेविका वाले के लिए, आप चाहें तो उसकी क्लासेस देख सकते हैं। हमारे द्वारा जो भी क्लासेज आपको दी जाएंगी वो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग क्लास नहीं रहेगी, कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अगर 100 क्वेश्चन है तो आपको 20-25 मिनट्स में करा देंगे, 50 क्वेश्चन है तो आपको 10 12 14 मिनट में करा देंगे, बस इतना ही समय आपका लेंगे। बाकी वो आपकी इच्छा है कि आप उस वीडियो को एक बार, दो बार, तीन बार देखते हैं, चीज़ों को रिवाइज करते हैं या उसको नोट डाउन करते हैं।
तो क्लासेज हम बहुत जल्द आप सभी के लिए देंगे, एक से दो दिन या फिर कल से स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पर कितनी चीज़ें क्लियर हो गई, syllabus, classes, number of post. और अब यहाँ पर बात करते हैं एग्जाम डेट को लेकर के। एग्जाम डेट को लेकर के कोई भी एक्सपेक्टेड चीज़ें तो नहीं अभी यहाँ पर है, लेकिन जो अभी तक की पहले की इनकी ट्रेंड है कि जब नोटिफिकेशन आता है तो उसके बाद फिर आगे की प्रोसेस कब से होती है, चाहे एग्जाम हो चाहे रिजल्ट हो, तो उसको देखते हुए एक डेढ़ महीने दो महीने अधिकतम एग्जाम डेट को लेकर के आप समय मान सकते हैं नोटिफिकेशन आने के बाद। तो इस हिसाब से आपका एग्जाम डेट जनवरी में देखिए चांस तो कम है, या जनवरी लास्ट तक, तो एग्जाम डेट की नोटिस भी अभी आई नहीं है। एग्जाम डेट की नोटिस आ जाए या एडमिट कार्ड की नोटिस आ जाए तो लगभग आप कम से कम एक से डेढ़ महीने का समय मान के चल सकते हैं, मतलब फरवरी में आपके एग्जाम होने के चांस बहुत ज़्यादा रहेंगे। और जो अलग-अलग चार प्रोग्राम है, आपको सभी प्रोग्राम्स के एग्ज़ाम अलग-अलग ही देखने को मिलने हैं। बहुत हो सकता है मे भी ऐसा हो कि कोई दो प्रोग्राम का एग्ज़ाम आपको अगर एक दिन में मिलेगा तो वो भी अलग-अलग शिफ्ट में हो जाएगा, एक शिफ्ट में नहीं मिलना चाहिए, अदरवाइज़ फिर अलग-अलग आपसे फॉर्म भरवाने का मतलब क्या है। और आप सभी ये भी जानते हैं कि इस बार जो आप एग्ज़ाम देंगे मेरिट आपकी इसी से बनेगी, तो प्रिपरेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए। और ये जो प्रिपरेशन आप यहाँ पर करेंगे, आगे फिर आप सभी को पता है कि hundred percent UP triple S C से ए एन एम की नई भर्ती आएगी, जब तक भी आ जाए वो सरकार के ऊपर है। ऐसे तो आप देखेंगे स्वास्थ्य मंत्री जी ने बोला हुआ है कि हम वो प्रोसेस के लिए निर्देश हमने दे दिया है, जो विभाग से सीटें हैं वो अधियाचन भेजी जाएँ। कुछ सीटें जैसे स्टाफ नर्स और कुछ अन्य भर्तियाँ जो लोक सेवा आयोग से आनी है उनको लोक सेवा आयोग को भेजी जाएँ। कुछ भर्तियाँ जो कि इसमें है ये यूपी ट्रिपल एस सी से होनी है पेट 2022 के थ्रू, तो ये अधियाचन यूपी ट्रिपल एस सी को भेजे जाएँ। तो उस हिसाब से लग रहा है कि नेक्स्ट ईयर में मार्च अप्रैल तक लेट से लेट नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। तो अभी आप जो तैयारी करेंगे यहाँ पर एनएचएम वाले के लिए, यही प्रिपरेशन आपकी आगे आपके लिए बहुत बेनिफिशियल, बहुत फ़ायदेमंद होगा आपके अस्थायी भर्ती के लिए। इसीलिए तैयारी करिए आप लोग, बिल्कुल मन से तैयारी करिए। ये सोच करके नहीं कि हमें संविदा की नौकरी करनी पड़ेगी, बल्कि आप ये सोच करके कि इसी तैयारी के सहारे हम आगे तैयारी करेंगे अपनी परमानेंट वैकेंसी के लिए। बाकी आपके मन में कोई अगर सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक और शेयर भी आप सभी कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। धन्यवाद।